Hello friends, welcome to SSC coaching centre. दोस्तों, Number System का एक और वीडियो लेकर के आया हूं, योग, अंतर और गुना पर आधारित प्रश्न। योग, अंतर और गुना पर आधारित प्रश्न, पूरा वीडियो देखिएगा क्योंकि Number System का जो चैप्टर है हमें खत्म करना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न है, उन तीन क्रमांगत संख्याओं का गुणनफल कितना होगा जिनका योगफल पंद्रह है। योग कितना है? पंद्रह। कितनी संख्याओं का? तीन क्रमांगत संख्याओं का, तो तीन से डिवाइड कर दो, पांच बार में जाएगा। कितनी संख्या हमारे पास? तीन क्रमांगत। क्रमांगत का मतलब लगातार, पहली संख्या, दूसरी संख्या, तीसरी संख्या। और जो डिवाइड होने के बाद आती है वो कौन सी संख्या होती है? बीच वाली संख्या होती है कि नहीं? बहुत बार बताया है, जब से Number System चैप्टर शुरू किया है तभी से बता रहा हूं, जो कट के आती है वो हमारी बीच वाली संख्या। संख्या कैसी है? क्रमांगत यानी लगातार। तो पांच के आगे लगातार छह या पांच से पहले चार। पूछ क्या रहा है कि क्रमांक संख्याओं का गुणनफल कितना होगा? इनका योगफल पंद्रह है, इनका गुणनफल कितना होगा? इन क्रमांक संख्याओं का गुना कितना होगा? गुना कर दो, चार का गुना पांच से कर देंगे, चार पच्चे बीस, फिर बीस का गुना छह से कर दो, कितना हो जाएगा? एक सौ बीस। चार पांच छह का गुना आपस में किया तो आंसर कितना आया? एक सौ बीस आया, यानी कि पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। SSC दो हजार बारह का ये प्रश्न है, आसान था। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, दो संख्याओं का जोड़ चौबीस है और उनका गुणनफल एक सौ तैंतालीस है, उनके वर्गों का योग कितना होगा? दो संख्याओं का जोड़ चौबीस, दो संख्या, पहली संख्या ए, दूसरी संख्या बी, दोनों का जोड़ कितना है भाई? दोनों का जोड़ है चौबीस और दोनों का गुना एक सौ तैंतालीस, दोनों का क्या गुना, दोनों का गुना कितना है भाई? एक सौ तैंतालीस। किन संख्याओं का मैं गुना करूं तो एक सौ तैंतालीस आ जाए? अगर मैं देखिए तेरह का गुना दस से करूं तो एक सौ तीस होता है, और तेरह का गुना दस की जगह अगर मैं ग्यारह से कर दूं तो कितना होगा? एक सौ तैंतालीस होगा। और इन दोनों का योग कितना होगा? तेरह और ग्यारह को अगर मैं जोड़ूंगा तो तेरह और ग्यारह को जोड़ूंगा तो चौबीस होता है कि नहीं? और दोनों का जोड़ मुझे कितना चाहिए? चौबीस चाहिए। चाहिए कि नहीं चाहिए चौबीस? क्लियर है? ये देखिए नीचे मैंने गुना कर लिया है, आपको दिख नहीं रहा होगा कि जब मैं तेरह का गुना दस से करूंगा तो एक सौ तीस, और तेरह का गुना दस की जगह अगर मैं ग्यारह से कर दूं तो एक सौ तैंतालीस, और तेरह को और ग्यारह को जोड़ूंगा तो चौबीस ही तो होगा। और मुझे चाहिए कितना? चौबीस चाहिए। दोनों संख्याओं का जोड़ चौबीस है और दोनों का गुना एक सौ तैंतालीस भी है, तो मुझे अब पता चल गया कि भाई मेरी पहली संख्या तेरह हो जाएगी, दूसरी संख्या ग्यारह, दोनों को अगर जोड़ूंगा तो चौबीस आएगा, और पहली संख्या मेरी तेरह है, दूसरी संख्या ग्यारह है, और दोनों का अगर मैं गुना भी करूंगा तो एक सौ तैंतालीस आ जाएगा। पूछ क्या रहा है कि उनके वर्गों का योग कितना होगा, वर्ग का योग, तो दोनों का वर्ग करो, मतलब तेरह का मैं वर्ग करूंगा और ग्यारह का ही वर्ग करूंगा, दोनों का योग पूछ रहा तो योग कर दूंगा, कितना होगा।
तेरह का वर्ग कितना होता है? वन सिक्स नाइन, ग्यारह का वर्ग एक सौ इक्कीस, दोनों का योग पूछ रहा है, योग कर दीजिए। नौ और एक दस का जीरो कैरी का वन, छह और दो आठ कैरी का वन नौ हो जाएगा, एक और एक दो यानी कि दो सौ नब्बे, दो सौ नब्बे यानी सी ऑप्शन आपका सही जवाब हो गया। बात सभी की समझ में आ गई। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, तीन धनात्मक संख्याओं में पहली तथा दूसरी का गुना बयालीस, दूसरी तथा तीसरी का छप्पन और तीसरी तथा पहली का अड़तालीस है, तो तीसरी संख्या क्या है? देखिए हमसे कहा गया हमारे पास तीन संख्या, तो ये पहली संख्या हो गई, ये दूसरी संख्या हो गई और ये तीसरी संख्या, तीनों संख्या है। हमसे कहा गया है कि पहली और दूसरी का गुना बयालीस है, पहली और दूसरी का क्या गुना कितना है भाई? बयालीस, इतना क्लियर। फिर कह रहा है दूसरी और तीसरी का छप्पन है, भाई दूसरी संख्या और तीसरी संख्या का गुना कितना है? छप्पन है, छप्पन ले लिया। फिर कह रहा है कि तीसरी और पहली का अड़तालीस है, तीसरी एक दो तीन, तीसरी और पहली का कितना है गुना अड़तालीस, ये हमसे कहा गया। अब देखिए यहां पर मैं बयालीस को क्या लिख सकता हूं, बयालीस को अगर मैं लिखूं फैक्टर करूं तो छह गुने सात बयालीस होता है, छप्पन कितना सात गुने आठ छप्पन होता है और अड़तालीस गुना छह गुने आठ अड़तालीस होता है। ठीक है, क्लियर है। अब देखिए पहले वाले का रिलेशन दूसरी से बनाइए, पहले वाले में दूसरी संख्या है, दूसरे में भी दूसरी। अब यहां पर देखिए कॉमन संख्या कौन कौन सी है भाई, यहां पर दोनों में दूसरी संख्या कॉमन है, ऐसे यहां पर कॉमन सात है तो दूसरी संख्या का मान यहां पर सात होगा, तो यहां पर भी दूसरी संख्या का सात, क्योंकि कॉमन है। अब पहली संख्या में और तीसरे में जाइए, पहली संख्या कॉमन है, पहली संख्या का मान यहां पर क्या है छह है, तो यहां पर भी पहली संख्या का क्या हो जाएगा छह हो जाएगा। हमसे कौन सी संख्या का पूछ रहा है, तीसरी संख्या क्या होगी। अब तीसरी संख्या यहां बची और यहां, तो यहां पर तीसरी संख्या बची और यहां बची और दोनों में कॉमन संख्या आठ बची, तो इसका मतलब तीसरी संख्या का मान यहां पर आठ और तीसरी संख्या का मान यहां पर भी आठ, तो तीसरी संख्या का जो मान है वो कितना है आठ है। यही आपका सही जवाब है। ठीक है, डी ऑप्शन आपका सही जवाब हो गया। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, दो संख्याओं का योग 80 है तथा उनका अंतर 8 है, दोनों संख्याओं का अनुपात कितना है? भाई दो संख्याओं का योग, दो संख्या में पहली संख्या ए मान लूं, दूसरी संख्या बी, और दोनों का योग मुझे दे रखा है 80, ठीक है, और उनका अंतर 8 है। उन्हीं दोनों संख्याओं का अगर मैं अंतर करूं ए और बी का तो कितना दे रखा है 8, ठीक है, तो दोनों संख्याओं का अनुपात कितना, प्लस का बी माइनस का बी कटेगा, ए और ए टू ए हो गया, अस्सी और आठ अट्ठासी हो गया। अब दो से अट्ठासी को कटा दूंगा चौवालीस बार में, तो ए का मान कितना, चौवालीस हो गया। भाई दो से अट्ठासी चौवालीस बार में कटा तो ए का मान चौवालीस। अब देखिए दोनों संख्याओं का योग अस्सी है, अकेले ए का मान चौवालीस है, तो अस्सी कब होगा, जब बी का मान भी पता होगा। अब अस्सी में से ए का मान घटा दो, बी का बचेगा कितना, छत्तीस, और दोनों को जोड़ेंगे तो अस्सी। तो ए का मान भी पता चल गया हमें, बी का मान पता चल गया, ए का और बी का दोनों का पता चल गया। ए का कितना है चौवालीस और बी का कितना है छत्तीस, दोनों का हमसे अनुपात पूछ रहा है। अनुपात पूछा, चार से कटाऊंगा इसे ग्यारह बार में, चार से से कटाऊंगा नौ बार में, तो ग्यारह अनुपात नौ आपका सही जवाब हो जाएगा। ग्यारह अनुपात नौ यानी कि सी ऑप्शन दो हजार सोलह का ये प्रश्न। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है आपका, दो संख्याओं का योग सतहत्तर है तथा उनका अनुपात छह अनुपात पांच है, उनका अंतर कितना होगा। दो संख्याओं का योग, दो संख्या मतलब ये पहली संख्या हो गई और ये दूसरी संख्या है, इनका अनुपात कितना है, छह अनुपात पांच है। अगर मैं कहूं इसे छह एक्स मान लो, इसको पांच एक्स मान लो, तो इसके मान में कोई परिवर्तन आएगा? कोई परिवर्तन नहीं आएगा। इनका योग हमारे पास कितना दे रखा है, सतहत्तर। जब योग दे रखा है तो भाई अनुपातों का भी योग कर लो, तो छह एक्स और पांच एक्स मिलकर कितना हो जाएगा, ग्यारह एक्स। तो ग्यारह एक्स का मान सतहत्तर है, ग्यारह एक्स का मान सतहत्तर है, तो एक्स का मान कैसे निकालेंगे, सतहत्तर, ये ग्यारह कहां जाएगा बटे में, ग्यारह से सतहत्तर को काट देंगे सात बार में, तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई भाई, सात। एक्स का मान आ गया सात आपका। अब एक्स का मान सात है, एक्स की जगह मैं सात रखूंगा, सात का गुना छह से करूंगा तो सात छिंग बयालीस। एक्स का मान सात है तो सात का गुना पांच से करूंगा तो सात पंजे पैंतीस। दोनों संख्या पहली और दूसरी मुझे पता लग गई। अब कह रहा है कि उनका अंतर कितना है, दोनों संख्या मुझे पता लग गई, दोनों का अंतर पूछ रहा है, अंतर कर लो भाई। बयालीस में से मैं पैंतीस कटा दूंगा तो अंतर कितना आ जाएगा, सात आ जाएगा। तो सात आपका सही जवाब हो गया सी ऑप्शन। उम्मीद करूंगा सभी को प्रश्न आसानी से समझ में आ गया होगा, किसी को कोई समस्या यहां पर बिल्कुल भी नहीं होगी। ठीक है दोस्तों, अब देखेंगे हम अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, दो संख्याओं का अंतर एक हजार बीस है, ठीक है, एक हजार बीस। यदि बड़ी संख्या का, बड़ी संख्या का कह रहा है, बड़ी संख्या नहीं कह रहा, बड़ी संख्या का सात दशमलव छह परसेंट है, बड़ी संख्या का है, ये बड़ी संख्या नहीं है, बड़ी संख्या का सात दशमलव छह परसेंट और छोटी संख्या का बारह दशमलव चार परसेंट है। छोटी संख्या नहीं, छोटी संख्या का, ठीक है। तो ऐसा प्रश्न कभी भी दे दे तो प्रश्न को समझना है, और समझ गए प्रश्न तो उसका आंसर समझो आ गया। तो मैं यहां क्या लिख लूं, बड़ी संख्या बटे में छोटी संख्या, ठीक है। बड़ी संख्या क्या है, देखिए बड़ी संख्या का कह रहा है सात दशमलव छह और छोटी के कह रहा है बारह दशमलव चार, तो दोनों एक दूसरे के अपोजिट हो जाएगा। जो बड़ी का कह रहा है वो छोटी का, जो छोटी का कह रहा है वो बड़ी का, तो बड़ी का कितना हो जाएगा बारह दशमलव चार।
बारह दशमलव चार और छोटी का कितना हो जाएगा सात दशमलव छह। परसेंट में लिख दूंगा ऊपर नीचे तो परसेंट से परसेंट कट जाएगा, तो मत लिखिए, कोई बात नहीं। अब जैसे कि यहां पर कट जाएगा, दशमलव के बाद एक संख्या दशमलव हटाएंगे, दशमलव एक संख्या बटे में एक जीरो, यहां से दशमलव हटाएंगे दशमलव एक संख्या तो ऊपर भी एक जीरो, तो जीरो से जीरो कट गया, तो बचा कितना ये एक सौ चौबीस और बटे में कितना बचा छिहत्तर। ठीक है, यहां तो सीधी सीधी बात। अब चार से कटा दूं, कैसे कटा दूं, कटेगा जहां तक मैं कटा दूंगा। चार से अगर मैं इसे कटाऊंगा तो इकतीस बार में कटेगा और चार से मैं इसे कटाऊंगा तो उन्नीस बार में कटेगा। ठीक है, उन्नीस बार में। तो बड़ी संख्या मेरी कितनी हो गई इकतीस और छोटी संख्या मेरी कितनी होगी उन्नीस। सीधी सीधी संख्या निकल के आ गई, कोई प्रॉब्लम यहां पर नहीं है, सीधी सीधी संख्या। अब कह क्या रहा है हमसे, कह रहा है कि दोनों संख्याओं का योग ये किसके बराबर है, जबकि दो संख्याओं का अंतर हमारा इतना है। अब हमारे पास दोनों संख्या निकल के आ गई भाई, बड़ी संख्या भी निकल के आ गई और छोटी भी निकल के आ गई। बड़ी संख्या मेरी कितनी है इकतीस और छोटी संख्या मेरी कितनी है उन्नीस। अगर मैं इसे इकतीस एक्स कर लूं, इससे उन्नीस एक्स कर लूं, कोई फर्क पड़ेगा? कोई फर्क नहीं। दोनों का मुझे अंतर दे रखा है कितना एक हजार बीस। दोनों संख्याओं का अंतर एक हजार बीस। इकतीस एक्स में से उन्नीस एक्स अगर मैं घटा लूंगा तो कितना बचेगा भाई बारह एक्स। ठीक है, बारह एक्स का मान कितना एक हजार बीस। एक हजार बीस हो गया बारह एक्स का मान। ठीक है, एक हजार बीस। अब देखिए एक्स का मान मैं निकालूंगा तो ये एक हजार बीस ये का बटे में आ जाएगा बारह, बारह से अगर मैं इसे कटाऊंगा तो ये कट जाएगा पिचासी बार में। तो x की वैल्यू मेरी कितनी, x की वैल्यू मेरी पिचासी, x की वैल्यू मेरी पिचासी। हमसे पूछ क्या रहा है, दोनों संख्याओं का योग किसके बराबर, दोनों संख्याओं का योग। तो बड़ी संख्या भी है मेरे पास और छोटी भी है, दोनों का अगर मैं योग कर लूं तो इकतीस और उन्नीस का योग कितना हो जाएगा पचास। योग पूछ रहा है ना, योग दोनों का योग मेरा पचास है, x की वैल्यू पिचासी है, तो पिचासी का गुना मैं पचास से कर दूं, दोनों के योग से पिचासी से कर दूंगा तो कितना आ जाएगा भाई, ये जीरो लास्ट में, पांच पच्चीस पच्चीस का पांच, कैरी का दो, पांच अट्ठे चालीस, कैरी का दो बयालीस, बयालीस पचास। किस ऑप्शन में है भाई, सी ऑप्शन में। ये आपके प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब। उम्मीद करूंगा सभी प्रश्न आपको समझ में आ गए, किसी भी प्रश्न में आपको कोई समस्या नहीं रही। ठीक है दोस्तों, वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।